खुश आमदीद। आज की iftar पर हम बना रहे हैं मसूर दाल और चिकन कीमे के पकौड़े। मुनफरिद ज़ायका, बेहतरीन पकौड़े। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक कप दाल को बहुत अच्छे से धुल के चार घंटा पहले मैंने भिगा दिया था। अब इसको छान लेते हैं। इसमें वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून ज़ीरा मिला के पीस लेंगे। दाल को बहुत बारीक पीसेंगे हम। देखें, दाल हमने पीस ली है। अब इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें चार बारीक कटी हुई हरी मिर्ची मिला लेते हैं, दो बारीक कटी हुई प्याज, वन एंड हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, वन टेबल स्पून गरम मसाला और एक पाव चिकन कीमा। हाफ कप बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती भी मिला लें और तीन टेबल स्पून चने का बेसन। अब सारी चीज़ें हमने ले ली हैं। इसको बहुत अच्छे से मिला लेते हैं हम। चिकन के कीमे को हमने धो के वन टीस्पून सोडे में पंद्रह मिनट के लिए भिगा दिया था। वन टीस्पून सोडा लें, चिकन का धुला हुआ कीमा लें, पंद्रह मिनट के लिए भिगा दें और फिर छान के ले लें। अब ये सारा मसाला हमने अच्छे से मिला दिया है। अब इसको ढक के एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। एक घंटा हो चुका है। हम अपना बैटर देख लेते हैं। इसको एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे और पकौड़े बनाना शुरू करेंगे। अब एक कढ़ाई लें, तेल गर्म करें। तेल गर्म हो चुका है, बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है तेल। अब पकौड़े तलना शुरू करते हैं। अपनी पसंद के हिसाब से छोटे या बड़े पकौड़े बना के तल लें। मैं बहुत छोटे पकौड़े नहीं बना रही हूँ, मीडियम साइज़ के बनाए हैं मैंने। आप अपनी पसंद के हिसाब से बना लें। इनको हम दरमियानी आंच पर बारह से पंद्रह मिनट तक तलेंगे। इतना वक्त काफ़ी होगा जिसमें चिकन पक भी जाएगा अंदर तक और गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे पकौड़े, तब हम इनको निकालेंगे। इनको आप iftar पे बनाएं, टी टाइम में बनाएं। बारिश के मौसम में पकौड़े बहुत लुत्फ़ देते हैं, बारिश के मौसम में बनाएं। मसूर दाल और चिकन के ये पकौड़े बहुत क्रिस्पी और लजीज होते हैं। आप बना के देखें, इनको आपको पसंद आएंगे। देखें, पकौड़ों पे बहुत अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इनको तलते हुए भी बारह तेरह मिनट हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। हमारे पकौड़े तैयार हैं। इस पर थोड़ा सा काला नमक sprinkle करेंगे और अपनी पसंद की सॉस या चटनी के साथ सर्व कर देंगे। इनको आप बनाएं, खाएं, खिलाएं और हमें बताना ना भूलें कि आपको कैसे लगे।